बच्चों, आज हम करेंगे वर्णमाला। क्या करेंगे?
वर्णमाला।
वर्णमाला क्या होती है? जिनके अंदर सभी वर्णों को हम एक साथ लिखते हैं तो वो होती है हमारी वर्णमाला। क्या होती है?
वर्णमाला।
इस वर्णमाला में स्वर और व्यंजन ये होते हैं, ठीक है। इनके बारे में हम आज डिटेल से पढ़ेंगे। सबसे पहले पढ़ते हैं हम स्वर। क्या पढ़ेंगे?
स्वर।
और स्वर की संख्या कितनी होती है? ग्यारह। कितनी होती है?
ग्यारह।
ग्यारह स्वर होते हैं। और वो कौन कौन से होते हैं देखते हैं हम। सबसे पहला हमारा जो स्वर है वो है अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ।
अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ।
ये होते हैं ग्यारह स्वर। गिने एक बार इनको।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस और ग्यारह है। ठीक है, ये होते हैं हमारे स्वर। उसके बाद जो अंग और अह, ये क्या है? अंग, अह, ये जो दो होते हैं इनको बोलते हैं हम अयोगवाह।
और अह।
क्या बोलते हैं?
योग
ठीक है, लेकिन इनको भी हम स्वरों के साथ ही लिखते हैं।
हैं।
क्लियर है? इसके बाद आते हैं हमारे व्यंजन। क्या आते हैं?
व्यंजन।
व्यंजनों की जो संख्या होती है वो होती है थर्टी थ्री, यानी कि तैंतीस। कितनी होती है?
तैंतीस।
स्वर होते हैं ग्यारह और व्यंजन है हमारे तैंतीस। ठीक है, तो अब हम इनको पढ़ते हैं बारी बारी से। सबसे पहला है हमारा क वर्ग। ठीक है, हमारे पास ये पांच वर्ग होते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, और इन प्रत्येक में पांच पांच वर्ण होते हैं। ठीक है, तो पाँच और पाँच कितने हो गए? दस, दस और पाँच पंद्रह, पंद्रह और पाँच बीस, बीस और पाँच पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस और तैंतीस। तो यहाँ तक जो हमारे, ठीक है, क से लेकर और ह तक ये हमारे व्यंजन है तैंतीस। तो अब हम इनको बारीकी से पढ़ते हैं। मैं बोलूँगा, आप मेरे साथ साथ बोलेंगे। ठीक है, क,
क, ख, ग, घ, अंग,
ख, ग, घ, अंग, च, छ, ज, झ, ञ, ट,
च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ ड ढ ण त थ द ध न प फ ब भ म य र ल व श
ठ, ड ढ ण त थ द ध न प फ ब भ म य र ल व श स स ह।
स स ह।
ये हैं हमारे तैतीस व्यंजन, ठीक है। उसके बाद आते हैं हमारे चार व एक, दो, तीन और चार। अक्ष,
अक्ष त्र ज स्र।
त्र, ज, स्र। ये होते हैं हमारे संयुक्त व्यंजन। क्या होते हैं?
संयुक्त व्यंजन।
संयुक्त का मतलब होता है जुड़े हुए या मिले हुए। ये अलग अलग वर्णों से मिलकर बनते हैं, इसीलिए इनको संयुक्त व्यंजन कहते हैं, ठीक है। तो इसके बाद आता है हमारे अतिरिक्त वर्ण। वो कौन कौन से हैं? ये है अड़। क्या है?
अड़।
जैसे सड़क बोलते हैं ना, ठीक है, ये ड के जैसा होता है, इसके नीचे एक बिंदु होती है, ठीक है। उसके बाद है अड, जैसे बूढ़ा या पढ़ाई में बोलते हैं ना, ठीक है, इसके ढ के नीचे भी इसके अंदर एक नीचे बिंदी होती है।
अड़।
ये है ज। क्या है?
ज।
जैसे ये हमारा ज है ना, ये इसमें इसमें क्या अंतर है? इसके नीचे भी बिंदी होती है। ये उर्दू यानी कि फारसी के शब्द है। ऐसे ही ये फ जो हमारा ये था ना फ, इसके जैसा ही है, इसके नीचे भी बिंदी होती है। ये हमारे अतिरिक्त वर्ण होते हैं जो फारसी से ये लिए गए हैं दोनों, ठीक है। तो इन, इनकी संख्या क्या होगी अब? ग्यारह, तैंतीस, चार ये और चार ये, ठीक है। अतिरिक्त व्यंजन है कितने हो गए? तैतीस और ग्यारह चवालीस, चवालीस और चार अड़तालीस, अड़तालीस और चार बावन। तो ये हमारे बावन वर्ण पूरे हो गए हैं, ठीक है। और जो दो हमारे अयोगवाह थे, सॉरी मैं फिफ्टी फोर वर्णमाला के अक्षर हो गए हैं, ठीक है। तो आगे जो हमारा पेज है आज के लिए हम इतना ही करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पेज पर हम जो यहाँ पर दिए गए हैं अमात्रिक शब्द वो करेंगे, ठीक है। अमात्रिक शब्द यानी कि बिना मात्रा वाले शब्द, ठीक है। तो मिलते हैं जल्द ही, तब तक के लिए बाय बाय।